देखिए स्टूडेंट जल्दी से आज हमें देखना है नेक्स्ट प्रोग्राम जिसका नाम है leap year. Leap year means check whether the year is leap year और नॉट. जल्दी बताइए क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एक न्यू फाइल बना देता हूँ जिसका नाम दे देते हैं हम leap year, ठीक है, leap year dot C P P, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि हम coding तो ऑनलाइन जी डी बी भी ले सकते हैं, पर हम यहाँ पे ले रहे हैं। एक काम करते हैं, यहाँ से हम ये स्टार्टिंग का जो पार्ट है, ठीक है, ये स्टार्टिंग का पार्ट या फिर थोड़ा सा इतना वाला पार्ट हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। कॉपी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये जो बेसिक टेम्पलेट है, ठीक है, बेसिक टेम्पलेट यानी कि आईओ स्ट्रीम, ठीक है, using name space standard, integer main और ये सब। जल्दी बताइए Leap year मुझे चेक करना है तो मुझे करना क्या चाहिए। मुझे यहाँ पे एक ईयर यानी कि वाई इनपुट लेना पड़ेगा और क्या करना पड़ेगा, आ, हमें चेक करके उसको बताना पड़ेगा कि वो Leap year है कि नहीं है। जल्दी देखिए, ये इंटीजर वाई और मैंने वाई में इनपुट लिया। अब वाई में इनपुट लिया तो हमें यहाँ पे क्या करना है, उसको चेक करना है कि वो Leap year है कि नहीं है। पहले तो मुझे बताइए, आप बताइए कि Leap year होता क्या है, यानी कि अगर आपको पता है Leap year क्या होता है तो आप उसका कोड एक लाइन में भी लिख सकते हो, जैसे कि मैं एक लाइन में ही लिखने वाला हूँ कि Leap year आ, क्या होता है। आइए जल्दी से मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। ये हमारे प्रीवियस इसका है, ठीक है। देखिए जैसे कि किसी ने आपको दिया भाई 1992, भाई ये Leap year है कि नहीं है, कैसे चेक करोगे? आ, आपका बोलना होगा कि सर हम इसको 4 से डिवाइड करेंगे और देखेंगे कि ये 4 से डिवाइड होता है कि नहीं। तो भाई देखो ये 4 से डिवाइड होता है, यानी कि 1992 हमारा 4 से डिवाइड होता है, यानी कि 4 से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर क्या आता है, जीरो। तो हम बोल देंगे कि ये कौन है, Leap year है। अरे हाँ कि नहीं। पर मुझे एक बात बताइए कि सपोज मैंने आपको क्वेश्चन दिया नाइनटीन हंड्रेड, ठीक है, मुझे बताइए 1900 को भी हम 4 से डिवाइड करेंगे तो वो तो डिवाइड हो जाता है, ठीक है, पर क्या ये 1900 हमारा Leap year है क्या? बिल्कुल नहीं, 1900 हमारा Leap year नहीं है। यानी कि आपको यहाँ पे Leap year होता क्या है आपको पहले वो समझना है अच्छे से। अगर Leap year कैसे चेक करते हैं ये आपको आता है तो फिर बहुत ही सिंपल है कोड करना, ठीक है। चलिए मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ, या मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ कि Leap year होता क्या है। देखिए अगर किसी ने आपको बोला कि भाई 2000, तो भाई ये 2000 जो है ना वो कौन है, Leap year है, ठीक है। किसी ने आपको दिया 1900, तो मुझे बताइए ये 1900 जो है ये Leap year नहीं है। किसी ने आपको दिया 2100, तो ये Leap year नहीं है। तो देखिए मुझे यहाँ पे आपको समझाना क्या है आ, कि अगर कोई ईयर सेंचुरी ईयर है, सेंचुरी ईयर यानी कि 100 का मल्टीपल जिसके पीछे क्या आते हैं, दो जीरो आते हैं, ठीक है। तो अगर कोई सेंचुरी ईयर है, ध्यान से सुनिएगा, तो वो क्या होना चाहिए, 400 से डिवाइड होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बोला ये 2000 कौन है Leap year, देखिए ये 2000 हो गया, 1900 हो गया, 2100 हो गया, ये तीनों भी तीनों 4 से डिवाइड होते हैं, पर ये तीनों के तीनों Leap year नहीं है। 2000 Leap year है पर 1900 और 2100 Leap year नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सेंचुरी ईयर के लिए कंसेप्ट अलग होता है। सेंचुरी ईयर यानी कि जो 100 का मल्टीपल होता है ईयर, उसको हम चेक करते हैं कि वो 400 से डिवाइड होता है कि नहीं। मुझे बताइए जल्दी, 400, 2000 को हम 400 से डिवाइड करेंगे तो जल्दी बताइए क्या होगा, डिवाइड होगा कि नहीं होगा? यस, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, यानी कि रिमाइंडर जीरो आएगा। अच्छा मुझे बताइए 1900 को हम 400 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो आएगा क्या? बिल्कुल नहीं। करके देखिए आप, देखिए कैसे, ये 1900 और इधर क्या 400। मुझे बताइए इधर 4 हमने ले लिया कितना, 1600, 1900 माइनस 1600 कितना, 300। अब देखिए ये डिवीजन आगे कंटिन्यू नहीं होगा। क्यों कंटिन्यू नहीं होगा? क्योंकि ये 300 हमारा 400 से क्या आ गया, छोटा। अब ये डिवीजन में आगे कंटिन्यू करने जाऊंगा तो इधर मुझे डेसिमल में चाहिए रहेगा आंसर, पॉइंट लगाना पड़ेगा, वो नहीं चलता, हमें इंटीजर डिवीजन करना था। मुझे बताइए रिमाइंडर थ्री, थ्री हंड्रेड आया, जीरो आया क्या? नहीं। उसी प्रकार से 2100, तो 2100 में भी हम रिमाइंडर निकालेंगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, 100 बचेगा, यानी 400 इसको कंप्लीटली डिवाइड करता नहीं है। It means ये Leap year नहीं है, यानी ये हो गया कंसेप्ट का का सेंचुरी ईयर का। चलिए मैं इसको हटा देता हूँ। पर मुझे बताइए कि कोई ईयर अगर सेंचुरी ईयर नहीं है, जैसे कि अभी अभी मैंने आपको बोला भाई, जैसे मैंने बोला अभी, जैसे हमारा ट्वेंटी वन सेंचुरी चालू है, यहाँ पे मैंने दिया आपको सपोज कोई करंट का ईयर ले लेते हैं, अभी 24 ले लेते हैं, बताइए टू वन या फिर टू जीरो ऐसा ले लीजिए, टू जीरो इक्कीसवीं सदी चालू है यानी कि 20 से, ठीक है। जैसे कि अभी हमारा जो ईयर है वो 2023 है, 2024 ले लेता हूँ मैं, यानी कि ऐसा समझिएगा नेक्स्ट ईयर, ठीक है। जल्दी बताइए Leap year है कि नहीं है? हाँ ये Leap year है। कैसे पता? मुझे बताइए इसके आखिरी में दो जीरो आ रहे हैं क्या? नहीं, 24 आ रहा है, यानी कि ये सेंचुरी ईयर नहीं है। तो आप सीधा सीधा इसको 4 से चेक कर लीजिए, 4 से डिवाइड होता है तो ये Leap year है, अदरवाइज नहीं है। I hope आप समझ गए होंगे। क्या मैं फिर से रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। अगर कोई सेंचुरी ईयर है तो वो 400 से डिवाइड होना चाहिए और कोई नॉन सेंचुरी ईयर है तो वो फोर से डिवाइड होना चाहिए, ठीक है। चलिए आ जाइए जल्दी से, मैं इसका क्या कर देता हूँ, आपको कोड कर देता हूँ। कोड तो मैं आपको एक लाइन में कर दूँ। क्या है कोड आ, मुझे बताइए। सबसे पहले तो ये जो वाई नाम का ईयर है ये आ, क्या होना चाहिए, 400 से डिवाइड होना चाहिए, यानी कि मैंने y mod 400 equals to equals to क्या ले लिया, जीरो। तो बताइए जल्दी से कि 400 से अगर कोई ईयर डिवाइड हो जाता है, रिमाइंडर जीरो आता है, तो क्या वो Leap year है? हाँ है। ये पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन, पहली कंडीशन की 400 से डिवाइड हो गया तो वो Leap year है। सेकंड कंडीशन के लिए मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, और लगा देता हूँ। सेकंड कंडीशन के लिए क्या लगा देते हैं, और। देखिए अगर कोई ईयर फोर थाउजेंड से फोर हंड्रेड से डिवाइड हो जाता है तो वो leap year है। या फिर क्या करना चाहिए, या फिर क्या होना चाहिए, अगर वो सेंचुरी ईयर नहीं है तो फोर से डिविजिबल होना चाहिए। देखिए सेंचुरी ईयर नहीं है, ये कैसे चेक करेंगे मैं आपको करके बताता हूँ। वाई मॉड हंड्रेड क्या होना चाहिए, ये y mod hundred not equals to zero होना चाहिए। इसका मतलब क्या कि भाई वो जो वाई नाम का ईयर है वो क्या होना चाहिए, हंड्रेड से डिवाइड नहीं होना चाहिए। तो देखिए y mod hundred not equal to मैंने क्या लिखा, जीरो, यानी कि रिमाइंडर क्या होना चाहिए उसका जीरो नहीं आना चाहिए, यानी कि हंड्रेड से डिवाइड नहीं होना चाहिए। अच्छा, तो हंड्रेड से डिवाइड नहीं होना चाहिए तो मैंने बोला अगर कोई ईयर हंड्रेड से डिवाइड नहीं होता है तो वो कैसे डिवाइड होना चाहिए, तो वो डिवाइड होना चाहिए फोर से। तो वो डिवाइड कैसे होना चाहिए, फोर से। जल्दी बताइए कि ये equals to equals to zero. बस इतना करने से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आ जाएगा। अगर ऐसा होता है तो आप क्या कीजिए, उसको प्रिंट कर दीजिए। क्या प्रिंट करोगे भाई, डबल कोट्स में प्रिंट कर दीजिए leap year, ठीक है, leap year, ठीक है। और इसके बाद आप आ जाइए यहाँ पे एल्स, ठीक है। एल्स में क्या करना है भाई, एल्स में करना है हमें सी आउट, सी आउट यहाँ पे हम कर देते हैं नॉट leap year, ठीक है। अब देखिए ये तो आप कर ही लोगे, कोई इतनी दिक्कत की बात नहीं है। और मुझे बताइए यहाँ पे क्या लगेगा, हमें एक रिटर्न जीरो लगेगा, ठीक है। रिटर्न जीरो क्यों लगेगा पता है सब आपको, रिटर्न जीरो इसलिए लगेगा क्योंकि हमने इंटीजर मेन लिया, वॉइड मेन नहीं लिया यहाँ पे, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, एक काम करते हैं, इसको मैं कोड को क्या कर देता हूँ, पहले तो सेव कर देता हूँ और इसको क्या कर देते हैं हम रन कर देते हैं, ठीक है। देखिए रन किया मैंने इसको, हाँ देखिए रन किया तो हमें क्या देना पड़ेगा भाई, हमने शुरुआत में ही हमने लिखा है सी इन वाई, यानी हमें वाई नाम का ईयर क्या करना पड़ेगा यहाँ पे देना पड़ेगा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कर्सर कहाँ है इसका, हाँ ये सपोज मैंने यहाँ पे दिया 1992, ठीक है, 1992 एंटर किया तो देखिए leap year आ रहा है। अरे आ रही है बात समझ में, कोई बात नहीं, एक काम करते हैं फिर से रन करते हैं इसको, ठीक है। और अब मैंने क्या किया, अब मैंने दिया यहाँ पे 2000, तो ये leap year है। पर मुझे एक बात बताइए, 2100 और 2100 एंटर, तो देखिए नॉट leap year आ रहा है। तो देखिए 2100 जो है वो वैसे भी leap year नहीं है। चलिए मैं इस कोड को आपको क्या कर देता हूँ, ड्राई रन करके बता देता हूँ, ठीक है, सो that आपको ये और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए बहुत सारे लोग इसको नेस्टेड if else में लिखते हैं, मेरी आदत नहीं है, मैं एक ही स्टेटमेंट में लिख देता हूँ, ठीक है। देखिए जैसे कि आप ना पहले वाई ये वाई नाम का वेरिएबल हमारा इस स्टेप पे क्या हुआ है, क्रिएट हो रहा है, चार बाइट की मेमोरी उसको क्या होंगी, अलोकेट होंगी, ठीक है। फिर सी इन वाई यानी कि यूजर ने क्या दिया भाई, टू थाउजेंड, तो टू थाउजेंड दिया तो मुझे बताइए वो कहाँ पे गया, वाई में, ठीक है। और फिर अब यहाँ पे ये कंडीशन चेक हुई, मुझे बताइए टू थाउजेंड को फोर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो मॉड ऑपरेटर रिमाइंडर प्रिंट करता है, क्या रिमाइंडर जीरो आएगा? यस, यानी कि ये जो कंडीशन है ये कंडीशन हो जाएगी ट्रू। और ये कौन है, और। और यहाँ पे देखिए y को जब हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो वो तो डिवाइड हो जाएगा, यानी कि y मॉड हंड्रेड, यानी दो हज़ार को आप हंड्रेड से डिवाइड करो तो रिमाइंडर जीरो आता है, पर यहाँ पे नॉट इक्वल टू जीरो लिखा हुआ है, यानी कि ये कंडीशन क्या हो गई, फॉल्स हो गई। ये कंडीशन क्या हो गई, फॉल्स। अच्छा, और ये जो है टू थाउजेंड वो फोर से डिवाइड होता है, यस, तो ये सेकंड कंडीशन क्या हो जाएंगी हमारी, ट्रू, क्योंकि टू थाउजेंड को फोर से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर सच में जीरो आएगा, ठीक है। अब मुझे बताइए कि ये मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है ये वाला पार्ट, ठीक है, तो ये वाला पार्ट लिखा हुआ है ब्रैकेट में, तो ये पहले सॉल्व होगा। तो मुझे बताइए एंड का ट्रूथ टेबल क्या बोलता है, दोनों एंड रहे तो एंड आता है, अदरवाइज फॉल्स आता है, तो ये दोनों एंड नहीं है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। और ये ट्रू तो एज इट इज ट्रू रहेगा, और ये बीच में कौन है, और। मुझे बताइए और का ट्रूथ टेबल क्या बोलता है, और का ट्रूथ टेबल बोलता है फॉल्स फॉल्स रही दोनों वैल्यूज तो आंसर फॉल्स होता है, अदरवाइज आंसर क्या आता है, ट्रू। तो मुझे बताइए दोनों फॉल्स है क्या, नहीं, तो आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू। अब ट्रू आ गया तो हमारा सी आउट में leap year प्रिंट हो गया। आई होप आप समझे होंगे, बहुत सिंपल है, ठीक है। आपको एंड और और का ट्रूथ टेबल पता होना चाहिए। एंड का ट्रूथ टेबल होता है कि दोनों भी एंड है, आपने ये बारहवीं कक्षा में लॉजिक थ्योरी में पढ़ा भी होगा शायद, ठीक है। चलिए दोनों एंड है तो एंड होता है, अदरवाइज फॉल्स होता है। फॉल्स का ट्रूथ टेबल, सॉरी फॉल्स बोल रहा हूँ, और का ट्रूथ टेबल क्या है, दोनों वैल्यूज अगर क्या है फॉल्स है। नहीं समझ रहे हैं तो मैं देखिए मैं आपको थोड़ा सा लिख के बता देता हूं, पर ये बहुत ईजी थिंग्स है। क्या, आ, एक होता है ट्रू ट्रू, एक होता है ट्रू फॉल्स, एक होता है फॉल्स ट्रू, ठीक है, ये फॉल्स ले लीजिए, फॉल्स ट्रू, और एक होता है फॉल्स फॉल्स, यानी दोनों वेरिएबल की वैल्यू। अब तो ये, अब अगर मुझे एंड का ट्रूथ टेबल चाहिए, क्या का एंड का, यानी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यहाँ पे एंड, ठीक है, ये एंड, ठीक है। अब ये थोड़ा सा एट के समान दिख रहा है, वो एट के समान नहीं होना चाहिए। मैं काम करता हूँ, यहाँ पे इरेजर होगा हमारे पास, ठीक है, ये इरेजर से हम इसको क्या कर देते हैं, थोड़ा सा हटा देते हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए, ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ, पेन सेलेक्ट कर देते हैं और इसको हम कर देते हैं काय का टेबल भाई, ये हमारा एंड का टेबल और ये हमारा काय का टेबल भाई और का, ठीक है। आ, तो मुझे बताइए टी एन टी कितना होता है, टी, बाकी सब क्या होता है फॉल्स, यानी ये तीनों क्या होते हैं फॉल्स होते हैं, ठीक है। और, और में क्या होता है, ये जो एफ एफ है, दोनों इनपुट अगर हमारे क्या आ रहा है एफ, तो आंसर क्या आता है एफ, और बाकी सब क्या हो जाते हैं, बाकी तीनों सिचुएशंस के आंसर क्या आ जाते हैं ट्रू। ये है हमारा एंड और और का ट्रूथ टेबल, ठीक है। किसी को नहीं पता तो कॉपी कर लीजिए, मैं फिलहाल इसको हटा देता हूँ और मैं दूसरा ऑप्शन ले लेता हूँ कि मैंने आपको ये जो पहले रन किया था तो ये नाइनटीन नाइंटी टू के लिए रन किया था, यानी कि वाई में ईयर मैंने सबसे पहले देखिएगा वन 1992 ऐसा दिया था, ये यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए नीचे की स्टेप में क्या आया था, leap year आया था। कैसे आया था आइए बताता हूँ। पहले बताइए y, y mod 400, भाई, अ, 1992 को 400 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो आएगा क्या? नहीं। तो ये जो पहली कंडीशन है ये क्या हो गई, फॉल्स। और इधर क्या है, और, ठीक है, ये और एज इट इज। और इधर ब्रैकेट में, अ, y को 100 से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा, यानी 1992 को हम 100 से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड नहीं होगा। और यहाँ पे ये डिवाइड नहीं होने का ही लिखा है, not equal to zero, remainder zero नहीं आएगा, 92 आएगा रिमाइंडर, ठीक है। तो ये, ये कंडीशन हमारी ट्रू हो गई, ठीक है। ये क्या है, एंड, तो यहाँ पे लगा देते हैं एंड, और ये 4 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा, यस। तो बेटा ये दोनों भी कंडीशन क्या है, ट्रू, और ये दोनों का है ब्रैकेट में, तो ट्रू एंड ट्रू क्या होता है, ट्रू होता है, ठीक है। और यहाँ पे और में क्या है भाई, और में हमारा यहाँ पे फॉल्स है, ठीक है। तो बताइए एफ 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 बाकी सब ट्रू, तो ये ओवरऑल इसका आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। ट्रू आ जाएगा यानी कि वो सी आउट क्या प्रिंट हो जाएगा, leap year. आई होप आप समझे होंगे। तीसरा एग्जाम्पल, लास्ट एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। मैंने तीसरी बार y में वैल्यू क्या डाली थी, अ, 2100, देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे दिख भी रहा है, ठीक है, 2100। तो 2100 4 से डिवाइड हो जाएगा, यस, तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू, यानी रिमाइंडर जीरो आएगा क्योंकि ये मॉड ऑपरेटर है। अच्छा, 100 से डिवाइड नहीं होगा, गलत, 100 से डिवाइड होता है, यानी ये हमारा क्या हो गया, फॉल्स। अच्छा ये बताइए 4 से डिवाइड होता है, यस, तो ये क्या हो गया, ट्रू। अब बताइए एंड की कंडीशन होती क्या है, ट्रू ट्रू ट्रू, बाकी सब फॉल्स, तो बेटा इसका आंसर आ जाएगा हमारा फॉल्स। और ये कौन है हमारा, ट्रू, और बीच में कौन है, और, तो बताइए एफ एफ एफ, बाकी सब क्या होता है, ट्रू। अरे समझते हो कि नहीं समझते हो? अच्छा ठीक है, नहीं भी समझ रहे हो तो कोई बात नहीं, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और क्या ले लेता हूँ, फिर से ले लेता हूँ ट्वेंटी वन हंड्रेड, ठीक है। इसको मुझे चेक करना है, जल्दी बताइए y को 400 से डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा क्या, नहीं, तो ये क्या हो जाएगा भाई, फॉल्स, क्योंकि रिमाइंडर यानी जीरो नहीं आएगा, 100 आएगा। 2100 को 400 से डिवाइड करोगे तो। अच्छा मुझे बताओ इसको 100 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, not equal to zero, yes, not equal to zero, sorry hundred से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो, पर यहाँ पे नॉट इक्वल टू जीरो, तो ये क्या हो गया, फॉल्स। अच्छा 4 से इसको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा, यस ट्रू। तो जल्दी बताइए एंड कंडीशन है तो टी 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 होता है, बाकी सब एफ, तो इसका आंसर क्या आ गया, एफ आ गया। और ये भी कौन है हमारा, एफ, और ये बीच में कौन है, और। बताइए और का आंसर एफ एफ का आंसर क्या आता है, एफ आता है, तो ओवरऑल इसका आंसर क्या आ गया, फॉल्स। अब मुझे बताइए इफ में जो कंडीशन लिखी है उसका आंसर फॉल्स आ गया, तो हम एल्स पार्ट में जाएंगे, एल्स पार्ट में नॉट leap year लिखा हुआ है और देखिए 2100 का नॉट leap year ही आउटपुट आया था। आई होप आप समझ रहे हो। जल्दी से इसको कॉपी कीजिए, तो मैं क्या करता हूँ नेक्स्ट क्लास में लेता हूँ नेक्स्ट प्रॉब्लम, ठीक है। इजी था बहुत ही, एक ही लाइन में मैंने आपको वो खत्म करके दिया और बहुत ही अच्छे से ड्राई रन करके बताया, ठीक है।